Hello student, Bihar Naman GS के इस एजुकेशनल प्लेटफॉर्म पे आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग Bihar Naman GS के द्वारा आयोजित सत्तरवीं bpsc PT test series के क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे, जो इस एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ये सारा क्वेश्चन NCERT बेस्ड है। तो चलिए शुरू करते हैं। आज के हमारा टेस्ट नंबर है सेवन। तो हम देखते हैं पहला नंबर क्वेश्चन। हमारा पहला नंबर क्वेश्चन है, सत्रहवीं शताब्दी में भारत और जावा के बीच व्यापार पर प्रभुत्व था, तो यह ऑप्शन बी आंसर हो जाएगा, डचों का था। हमारा सेकेंड नंबर क्वेश्चन है, कर्नाटक का युद्ध किस किस के बीच हुआ था, तो ये ऑप्शन ए हो जाएगा, इसका आंसर अंग्रेज और फ्रांसीसी हो जाएगा। कर्नाटक का युद्ध किस किस के बीच हुआ था, तो यह अंग्रेज और फ्रांसीसी के बीच हुआ था। हमारा थर्ड नंबर क्वेश्चन है, किस वर्ष ट्रिंकोबार में प्रथम डेनिश व्यापार समझौता कायम हुआ था, तो आंसर हो जाएगा ए, 1620 ईस्वी में हुआ था। हमारा फोर नंबर क्वेश्चन है, भारत के पश्चिमी तट के किस स्थल पर इंग्लिश फैक्ट्री थी, तो इसका आंसर हो जाएगा ए, तेलीचेरी में। हमारा फाइव नंबर क्वेश्चन है, सोलह सौ संतानवे का रिजविक संधि संबंधित था, तो यह पांडिचेरी वापसी से था। ऑप्शन नंबर सी आंसर हो जाएगा, पांडिचेरी वापसी। हमारा सिक्स नंबर क्वेश्चन है, 1746 से 1761 के बीच हुए तीनों आंग्ल फ्रांसीसी युद्ध के समय फ्रांस का सम्राट था, तो यह ऑप्शन बी आंसर हो जाएगा, लुई पंद्रहवीं। हमारा सेवन नंबर क्वेश्चन है, जिसमें सुमेलित करना है और इसका कूट आंसर जो हो जाएगा वो सी हो जाएगा। चौक चौप चौनक जो था वह कलकत्ता का संस्थापक था और फ्रांसीसी डे मद्रास का संस्थापक था। फ्रैंको मार्टिन यह पांडिचेरी का प्रथम गवर्नर फ्रांसीसी था, पांडिचेरी का प्रथम फ्रांसीसी गवर्नर था और मद्रास का जो संस्थापक था ये कैरोल्ड आंगियार था, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। हमारा एट नंबर क्वेश्चन है, पंद्रह सौ तिरानवे ईस्वी में किस कंपनी को एलिजाबेथ ने अधिकार पत्र दिया था? इसका आंसर नंबर सी हो जाएगा, लिवेंट कंपनी। पंद्रह सौ तिरानवे ईस्वी में किस कंपनी को एलिजाबेथ ने अधिकार पत्र दिया था? तो ये लिवेंट कंपनी को दिया गया था। हमारा नाइन नंबर क्वेश्चन है, बंगाल में डचों ने कौन सा कारखाना स्थापित किया था? क्वेश्चन एक बार फिर से सुनिए, बंगाल में डचों ने कौन सा कारखाना स्थापित किया था? हमारा ऑप्शन हो जाएगा आंसर डी, उपयुक्त में से एक से अधिक, क्योंकि चिनसुरा भी हो जाएगा और हुगली, तो इसलिए एक से अधिक हो जाएगा हमारा answer. Dutch East India Company की स्थापना 1602 में यूनाइटेड ईस्ट इंडिया कंपनी के रूप में की गई थी। इसका पहला व्यापारिक केंद्र इंडोनेशिया था। हमारा टेन नंबर क्वेश्चन कहता है, ईस्ट इंडिया कंपनी के किस अंग्रेज गवर्नर को औरंगजेब द्वारा भारत से निष्कासित किया गया था? तो यह हो जाएगा option C, sir John Child को। ईस्ट इंडिया कंपनी के किस अंग्रेज गवर्नर को औरंगजेब द्वारा भारत से निष्कासित किया गया था? तो यह सर जॉन चाइल्ड को निष्कासित किया गया था। इलेवन नंबर क्वेश्चन है, लॉर्ड कॉर्नवालिस की कब्र कहाँ है? तो यह गाजीपुर में है। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। गाजीपुर जो है यह देश के विभिन्न हिस्सों से सड़क और रेलवे मार्ग द्वारा अच्छी तरह से जुड़ा हुआ है। हमारा ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन है, 1802 ईस्वी की बेसिन की संधि पर हस्ताक्षर किसके मध्य हुआ था? तो यह अंग्रेज तथा बाजीराव द्वितीय के बीच हुआ था। थर्टी नंबर क्वेश्चन है, आंग्ल नेपाल युद्ध किसके शासन में हुआ था? तो यह युद्ध लॉर्ड हेस्टिंग्स के शासनकाल में हुआ था। इस क्वेश्चन का आंसर सी हो जाएगा। Option number C, Lord Hastings. आंग्ल नेपाल युद्ध किसके शासन में हुआ था? तो ये लॉर्ड हेस्टिंग्स हो जाएंगे, option C. Forty number question को देखते हैं, सुरक्षा प्रकोष्ठ की नीति संबंधित है, तो यह हो जाएगा वॉरेन हेस्टिंग्स से, ऑप्शन नंबर ए। सुरक्षा प्रकोष्ठ की नीति थी जो यह वॉरेन हेस्टिंग्स के समय में था। वॉरेन हेस्टिंग के समय में सुरक्षा प्रकोष्ठ की जो नीति थी वह इसी से संबंधित है, तो इसका आंसर ए हो जाएगा। हमारा फिफ्टी नंबर क्वेश्चन है, किस गवर्नर जनरल ने भारत में दास प्रथा को समाप्त किया था? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, एलेनबरो ने। किस गवर्नर जनरल ने भारत में दास प्रथा को समाप्त किया था? तो यह एलेनबरो हो जाएगा, इसका आंसर बी। हमारा सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन है, किस कंपनी ने सर्वप्रथम भारत में रेल यात्रा प्रारंभ की? I hope कि ये क्वेश्चन का आंसर सबको पता होगा, ग्रेट इंडियन पेनिनसुला। इसका आंसर ए हो जाएगा, option number A, Great Indian Peninsula. हमारा सेवेंटीन नंबर क्वेश्चन है, अफगानिस्तान के प्रति जोश भरी अग्र या फॉरवर्ड नीति का अनुसरण करने वाला गवर्नर जनरल था, तो यह ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। इसका आंसर लीटन के द्वारा किया गया था। एटीन नंबर क्वेश्चन है, कौन भारत का दीर्घकालीन वाइसराय सबसे दीर्घकालीन रहा? तो इसका आंसर हो जाएगा डी, उपयुक्त में से कोई नहीं।
क्योंकि लॉर्ड लिनलिथगो ने 1936 से 1943 तक भारत के वाइसराय के रूप में कार्य किया था। उनके सात साल के कार्यकाल ने उन्हें भारत का सबसे लंबे समय तक सेवा करने वाला वाइसराय बना दिया था। तो याद रखेंगे, यह था लॉर्ड लिनलिथगो। लॉर्ड लिनलिथगो ने ही भारत में सात साल तक के लिए अपना ये जो वाइसराय का कार्य था वो संभाला था, 1936 से 1943 तक। 90 नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। प्राचीन स्मारक संरक्षण एक्ट किस गवर्नर जनरल के कार्यकाल में पारित हुआ था? तो यह कर्जन के काल में हुआ था। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। 20 नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। स्थानीय स्वायत्तता संस्था अठारह सौ बिरासी में सशक्त की गई थी, तो यह हो जाएगा लॉर्ड रिपन के शासन में हुआ था। ऑप्शन सी हो जाएगा लॉर्ड रिपन। हमारा 21 नंबर क्वेश्चन है, लॉर्ड कॉर्नवालिस का अस्थायी बंदोबस्त लागू किया गया था, जो ये सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में किया गया था। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका आंसर। लॉर्ड कॉर्नवालिस का अस्थायी बंदोबस्त लागू किया गया था, तो ये सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में किया गया था। Option number C. 22 number question देखते हैं, किसने विचार किया था कि भारत में ब्रिटिश आर्थिक नीति घिनौनी है? तो यह ऑप्शन सी हो जाएगा, कार्ल मार्क्स के कार्ल मार्क्स ने किया था इस बात को कि किसने विचार किया था कि भारत में ब्रिटिश आर्थिक नीति घिनौनी है। कार्ल मार्क्स का मानना था कि भारत में ब्रिटिश आर्थिक नीति घृणित थी। हमारा 23 नंबर क्वेश्चन है, स्वाधीनता संग्राम का प्रतीक था, तो वह ऑप्शन नंबर बी आंसर हो जाएगा, कमल और रोटी। हमारा 24 नंबर क्वेश्चन है, स्थल कौन सा है जो राजस्थान में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का केंद्र नहीं था? तो यह हो जाएगा जयपुर, यह नहीं था अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का केंद्र। बाकी अजमेर भी था और नीमच भी था, इस बात को याद रखिएगा। हमारा 25 नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, अठारह सौ सत्तावन ईस्वी की क्रांति में अंग्रेजों और जोधपुर की संयुक्त सेना को पराजित करने वाला था, तो वह था ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा आउवा के ठाकुर कुशल सिंह। याद रखिएगा इसका आंसर आउवा के ठाकुर कुशल सिंह थे। हमारा 26 नंबर क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन के विरोध में अंग्रेजों का सबसे कट्टर दुश्मन था, तो वह ऑप्शन हो जाएगा ए मौलवी अहमदुल्ला शाह, जो कि ये सबसे अंग्रेजों के कट्टर दुश्मन थे।
27 नंबर क्वेश्चन कहता है, भारत में शिक्षित मध्य वर्ग ने, क्वेश्चन फिर से सुनिए, भारत में शिक्षित मध्य वर्ग ने जो अठारह सौ सत्तावन के जो विरोध थे उसको यह तटस्थता पे रखे थे। अठारह सौ सत्तावन का युद्ध जो हो रहा था इसमें शिक्षित मध्य वर्ग ने तटस्थता बनाए रखे। हमारा 28 नंबर क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन के विरोध को एक षड्यंत्र की संज्ञा दी, तो ये हो जाएगा option number B answer sir James Outram एवं डब्ल्यू टेलर ने। हमारा 29 नंबर क्वेश्चन है, पागलपंथी विद्रोह वस्तुतः एक विद्रोह था, तो यह था गारो के। ऑप्शन नंबर सी इसका आंसर हो जाएगा, पागलपंथी विद्रोह वस्तुतः एक विद्रोह था, तो यह था गारो का। माफ कीजिएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका गारो का था। हमारा तीस नंबर जो क्वेश्चन है वो है, वेलु थम्पी ने अंग्रेजों के विरुद्ध आंदोलन का नेतृत्व किया था, तो इसका आंसर हो जाएगा ए केरल। वेलु थम्पी ने अंग्रेजों के विरुद्ध जो आंदोलन का नेतृत्व किया था तो यह केरल का, केरल में हुआ था, इसका ऑप्शन ए हो जाएगा। थर्टी फोर नंबर क्वेश्चन है हमारा, जो 1855 में संथालों ने किस अंग्रेज कमांडर को हराया था, तो ये ऑप्शन सी आंसर हो जाएगा मेजर बारो को। ऑप्शन सी इसका आंसर हो जाएगा। 1855 में संथालों ने किस अंग्रेज कमांडर को हराया था, तो ये आंसर हो जाएगा major Barrow. Thirty two number question है, मुंगेर के बहाड़िया ताल विरोध का उद्देश्य क्या था, तो यह आंसर हो जाएगा बकास्त भूमि की वापसी की मांग। मुंगेर के पहाड़िया ताल विरोध का उद्देश्य क्या था, तो यह बकास्त भूमि की वापसी की मांग हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। यह क्वेश्चन bpsc आयोग द्वारा पूछा गया है, तो इसे याद रखेंगे कि मुंगेर के बड़हिया ताल विद्रोह का उद्देश्य था, तो यह इसका ऑप्शन सी हो जाएगा, बकास्त भूमि की वापसी की मांग। थर्टी थ्री नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, कौन सा स्थान गडकरी विद्रोह का केंद्र था? कौन सा स्थान गडकरी विद्रोह का केंद्र था, तो यह हो जाएगा आंसर बी हो जाएगा कोल्हापुर। कौन सा स्थान गडकरी विद्रोह का केंद्र था? तो ऑप्शन बी हो जाएगा कोल्हापुर। थर्टी फोर नंबर क्वेश्चन है, किसे पेरिस रॉयल एशियाटिक सोसाइटी की सदस्यता प्रदान की गई थी? तो यह था ऑप्शन बी आंसर हो जाए जाएगा माइकल मधुसूदन दत्त। इन्हें पेरिस रॉयल एशियाटिक सोसाइटी की सदस्यता प्रदान थी। हमारा हमारा थर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन है, किसने कालिदास की प्रसिद्ध रचना शकुंतला का पहली बार अंग्रेजी में अनुवाद किया था? तो इसका आंसर नंबर सी हो जाएगा सर विलियम जोन्स ने कालिदास की प्रसिद्ध रचना शकुंतला का पहली बार अंग्रेजी में अनुवाद किया था। हमारा थर्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन है, भारत के किस अधिनियम में सबसे पहली बार भारत में शिक्षा के लिए एक लाख रुपए दिए थे? तो यह हो जाएगा अधिनियम, हमारा आंसर बी हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार्टर अधिनियम 1813। क्वेश्चन एक बार फिर से सुन लीजिए, सरकार के किस अधिनियम में सबसे पहली बार भारत में शिक्षा के लिए एक लाख रुपए दिए थे? तो यह हो जाएगा चार्टर अधिनियम 1813। थर्टी सेवन नंबर क्वेश्चन, उम्मीद करती हूँ कि यह क्वेश्चन का आंसर हर किसी को पता होगा। हंटर कमीशन की रिपोर्ट में विकास पर विशेष जोर दिया गया था, तो यह हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी आंसर, प्राथमिक शिक्षा को। हंटर आयोग का प्राथमिक और सबसे महत्वपूर्ण उद्देश्य प्राथमिक शिक्षा पर जोर देना था। हमारा थर्टी एट नंबर क्वेश्चन है, शिक्षा में सुधार हेतु ब्रिटिश सरकार ने सैडलर विश्वविद्यालय आयोग कब नियुक्त किया गया था? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी 1917 ईस्वी में। शिक्षा में सुधार हेतु ब्रिटिश सरकार ने सैडलर विश्वविद्यालय आयोग कब नियुक्त किया था? तो 1917 ईस्वी में। हमारा थर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन है, भारत में प्रथम तीन विश्वविद्यालय कलकत्ता, मद्रास, बम्बई की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो यह अठारह सौ सत्तावन में की गई थी। हमारा फोर्टी नंबर क्वेश्चन है, किससे सतत प्रयत्नों ने प्रयत्नों से बम्बई में प्रथम महिला विश्वविद्यालय की स्थापना हुई थी? तो यह जो हुई थी डी के कार्वे के द्वारा हुई थी। किससे सतत प्रयत्नों ने से बम्बई में प्रथम महिला विश्वविद्यालय की स्थापना हुई? तो याद रखेंगे डी के कार्वे। हमारा फोर्टी वन नंबर क्वेश्चन है, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय का शिलान्यास किसने किया था? तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका आंसर लॉर्ड हार्डिंग ने। बनारस हिंदू विश्वविद्यालय का शिलान्यास किसने किया था? तो ये लॉर्ड हार्डिंग ने किया था। हमारा 42 नंबर क्वेश्चन है, भारत व्यापार में ईस्ट इंडिया कंपनी का एकाधिकार जो समाप्त किया गया था तो यह हुआ था 1813 ईस्वी में। ऑप्शन नंबर सी इसका आंसर हो जाएगा। भारतीय व्यापार में ईस्ट इंडिया कंपनी का एकाधिकार समाप्त किया गया था तो 1813 में किया गया था। हमारा 43 नंबर क्वेश्चन है, ईस्ट इंडिया कंपनी द्वारा स्थापित उच्चतम न्यायालय के प्रथम प्रमुख न्यायाधीश थे, तो यह थे ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा एलिजा इम्पे। याद रखेंगे, ईस्ट इंडिया कंपनी द्वारा स्थापित उच्चतम न्यायालय के प्रथम प्रमुख न्यायाधीश थे तो ये थे एलिजा इम्पे। हमारा 44 नंबर क्वेश्चन है, मद्रास किस दुर्ग के साथ संबंधित है? तो यह हो जाएगा फोर्ट सेंट जॉर्ज, यानी कि ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका आंसर सेंट जॉर्ज। क्वेश्चन एक बार फिर से सुनिएगा, मद्रास किस दुर्ग के साथ संबंधित था? तो इसका आंसर ए हो जाएगा सेंट जॉर्ज दुर्ग। 45 नंबर क्वेश्चन है, फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी स्थापित हुई थी, तो यह हुई थी ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा लुई चौदहवें के शासनकाल में। फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापित हुई थी जो यह हुई थी लुई चौदहवें के शासनकाल में, और यह फ्रांसीसी भारत में आने वाले अंतिम यूरोपीय लोग थे। इस चीज़ को भी याद रखिएगा। आज का हमारा 46 नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। इसमें कहता है, निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है? तो इसे हमें चुनना है कि इसमें कौन सुमेलित नहीं है। तो इसका ऑप्शन हो जाएगा बी तालुकदारी बंदोबस्त बम्बई, जो कि यह गलत कथन है। तालुकदार धनी जमींदार थे जो मुगल साम्राज्य और ब्रिटिश काल के दौरान शासक वर्ग का हिस्सा थे। हमारा 47 नंबर क्वेश्चन है, पीस इंडिया एक्ट के अंतर्गत निम्न में से किसे स्थापित किया? तो यह था नियंत्रण बोर्ड, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। क्वेश्चन फिर से सुन लीजिए, पिट्स इंडिया एक्ट के अंतर्गत निम्न में से किसे स्थापित किया? तो यह नियंत्रण बोर्ड हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी आंसर। हमारा 48 नंबर क्वेश्चन है, किस अधिनियम के अंतर्गत भारतीय विधान परिषद को बजट पर बहस करने की शक्ति प्राप्त हुई? तो यह हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी भारतीय परिषद अधिनियम अठारह सौ बानवे।
इसको याद रखेंगे, किस अधिनियम के अंतर्गत भारतीय विधान परिषद को बजट पर बहस करने की शक्ति प्राप्त है? तो यह अधिनियम हो जाएगा भारतीय परिषद अधिनियम अठारह सौ बानवे। हमारा 49 नंबर क्वेश्चन है, यह हो जाएगा किस अधिनियम द्वारा संवैधानिक निरंकुशता का सिद्धांत प्रवृत्त किया? तो इसका आंसर हो जाएगा सी, 1935 का भारत सरकार अधिनियम। क्वेश्चन फिर से सुनिए, किस अधिनियम द्वारा संवैधानिक निरंकुशता का सिद्धांत प्रवृत्त किया गया? तो ये आंसर हो जाएगा 1935 भारत का जो भारत सरकार का अधिनियम है 1935। हमारा 50 नंबर क्वेश्चन पूछता है, प्रांतों में द्वैध शासन प्रणाली किस अधिनियम के अंतर्गत लागू की गई थी? तो यह हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी आंसर 1919। प्रांतों में द्वैध शासन प्रणाली किस अधिनियम के अंतर्गत लागू की गई थी? तो यह 1919 ईस्वी हो जाएगा।